let's do question number 9th of exercise 2a that is factors and multiples question number 9th is make a list of 7 consecutive numbers none of which is prime ऐसे list बनानी है consecutive numbers means एक के बाद एक numbers ऐसे आये वे हो कि जिन में लगातार 7 number prime ना हो तो वो list बतानी है चलिए 1 से 100 तक पहले counting कर लेते हैं counting लिख लेते हैं फिर देखते हैं कि कौन से ऐसे number है तो देखें ये हमने 1 से 100 तक की counting लिख लिए अब हम इसमें से वो numbers निकालेंगे जो prime number नहीं है ऐसे 7 consecutive लगातार consecutive numbers निकालें जो हमारे prime number नहीं है उन्हें color करना है तो 1 हमारा prime number नहीं है ये color कर दिया 2 हमारा prime number है लेकिन 2 के सारे multiples prime number नहीं होते तो 2 के सारे multiples हमने color कर देंगे क्योंकि 2 के multiples prime number नहीं होते ये सारे numbers 2 के multiples हैं तो multiples हमारे prime number नहीं होते क्योंकि prime number के लिए सिफ दो factors होते है number itself and 1 अब इसी तरीके से 3 हमारा prime number है तो 3 के multiples हमारे prime number नहीं होंगे तो 3 के multiples कौन कौन हो है, यह 9 उसका multiple हुआ, and 15 उसका multiple हुआ, and 27 multiple हुआ, and 33 multiple हुआ, 39 उसका multiple हुआ, 21 भी multiple हुआ, 51 भी multiple हो गया, and 57 भी multiple है, 63 भी multiple है 3 का, 69 भी multiple है 3 का, 89 भी multiple है 3 का, और 99 भी multiple है 3 का अब इसी तरीके से 5 हमार prime number है और 7 हमारा prime number है उसके multiples भी हमारे prime number नहीं है तो हमने उसके multiples 7 के और 5 के multiples को mark कर दिया जो की हमारे prime number नहीं है देखिए इतना ही करने पे आपको अगर आप देखेंगे ध्यान से तो हमें क्या निकालने थे, question में 7 consecutive numbers निकालने थे, which is not prime, जो की prime नहीं थे, अगर आप देखें, तो ये 6 numbers लगातार ऐसे आ रहे हैं, जो की prime नहीं है, और एक इससे पहले का 90, तो हमें पता चल गया, कौन से ऐसे numbers हैं, जो की prime नहीं है, मैं उसको color कर देती हूं, तो वो 6 numbers हमा एला है 90, दूसरा है 91, तीसरा है 92, then 93, 94 and 95, ये ऐसे 7 numbers हैं, जो की हमारे prime नहीं हैं, और लगातार हैं, consecutive, अगर आप और जगे देखेंगे, तो ये देखें, ये prime नहीं थे, ये 3 एक साथ prime नहीं थे, लेकिन, आगे के बीच में लगातार नहीं आपा रहें न, देखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, या ये भी 1, 2, 3, 4, 5, फिर एक prime आ गया, तो ये भी नहीं मान सकते हैं, ये भी 5 numbers हैं, तो सिर्फ यहीं एक ऐसे 6 numbers हैं, जो की prime नहीं हैं, और लगातार हैं, answer, let's do question number 10, question number 10 is, is there any counting number having no factor at all, ऐसा कोई counting number है, जिसका कोई भी factor नहीं हो, ऐसा कोई counting number है, नहीं है, कि जिसका factor ही नहीं हो, at least one उसका factor है, right? तो no, तो यहां पर लिख देंगे no, next part क्या कह रहा है, find all numbers having exactly one factor, तो अगर आप इस table को देखें, तो इस table में ऐसा कौन सा number है, सिर्फ जिसका एक ही factor है, तो वो कौन सा है, one, क्योंकि बाकी सब number देखेंगे, तो at least prime number भी है, तो वो खुद अपना factor है, और one एक factor है, तो one एक ऐसा factor है, जिसका सिर्फ one ही factor है, और कोई factor नहीं है, तो answer क्या गया है, यह one, next part में क्या कह रहा है, find numbers between one and hundred having exactly three factors, जो की exactly three factor हों जिसके, तो देखेंगे कौन कौन से number है, अब देखेंगे अगर आप one, यह दोनों prime है, four का factor देखें, तो four का factor क्या होता है, four का factor हुआ, one हुआ, two हुआ, और four हुआ, exactly three factors हो, उससे जादा होई न, अगर six देखें, तो six के factors कितने हो जाएंगे, one, two, three and six, तो यह नहीं है, eight के भी जादा हो जाएंगे, one, two, four, eight, nine के, one, three and nine, देखें, nine का अगर factor देखें, तो one, three and nine, ten के अगर factor देखे, one, two, five and ten, तो यह नहीं हो सकता, right, यह six factor नहीं है, इसी तरीके से बाकी numbers भी देखेंगे, हमकी कौन-कौन से factors हैं, आप देखें, twelve, eleven नहीं हो सकता, twelve नहीं हो सकता, क्योंकि twelve के factor है, one, two, three, four, six and twelve, 14 के, one, two, seven, fourteen, fifteen, fifteen के, one, three, five, fifteen, sixteen के भी जादा है, nineteen के भी जादा है, twenty के भी जादा है, twenty-one के भी, twenty-two के है, one, two, eleven and twenty-two, four हो गए, तो twenty-four के देखें, one, six and four हुआ, six हुआ, three हुआ, two हुआ, बहुत सारे हो गए, twenty-five के देखें, one, five and twenty-five, yeah, twenty-five एक ऐसा factor है, तो हमने ये लिख लिया, इसका है, one, five and twenty-five, एक चीज़ अब ध्यान देंगे, कि four, किसी भी number का double, two का double, four, three का double है, nine, five का double, twenty-five, इसी तरीके से seven का double, forty-nine, तो इसका मतलब forty-nine के भी, अगर देखें, one, seven, और forty-nine है, right, तो that's it, अगर हम eleven का factor करें, eleven का double, eleven का double, eleven into eleven होता है, one twenty-one, वो hundred से उपर बैठ जाता है, right, तो बस यही ऐसे चार numbers है, कौन-कौन से है, four, nine, twenty-five and forty-nine, nine, जिसके exactly three factors है, तो हम यहां लिख देंगे, इसकी answer, four, nine, twenty-five and forty-nine is the answer,